नमस्कार दोस्तों मेरे इस चलन में आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो पर हम पाइलेट पेंट के बार में बात करेंगे पाइलेट पेंट जरनदली ये माना जाता है कि इसे हम साइन करने के लिए इसका उपयोग करते हैं चलिए हम पुराने समय में बापा जाते हैं जब मेरा बच्पन था उस समय 1995-1996 की हम बात करते हैं एक ड्रीम हुआ करता था इस पाइलेट पेंट का मतलब अगर ये पाइलेट पेंट इतनी छोटे से बच्चे तीसरी चौती में जो बच्चा पड़ रहा है उसे अगर मिल जाता था तो बहुत खुसी होती थी बाकि पास से लेकर 10 रुपए वाले जैल पेंट भी आते थे उसकी जो निप होती थी वो काफी मोटी होती थी बट उस पाइलेट पेंट की निप बहुत चोटी होती थी और बहुत समूध लिखता था इस वज़े से हमेशा attraction का part रहता था अगर हम बात करें उस समय की तो उस समय उसकी जो rate रहती थी दोस्तों वो थी 25 रुपए बहुत ज़्यादा थी देखा जाये तो अगर हम salary की बात करेंगे मैं एक normal बात करूँगा normal बात मतलब किसी की आए अगर उस समय 8000 रुपए थी कोई सरकारी करमचारी की आए तो आज की rate में उसकी जो आए है वो एक लाख रुपए हो जाती है तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि उस समय 8000 रुपए आपकी अगर income थी तो वो pain की कीमत 25 रुपए थी और आज आपके salary अगर एक लाख रुपए है तो उस pain की कीमत 35 रुपए और अगर ज़्यादा amount में लेंगे तो उसकी जो कीमत रहेगी वो 33 रुपए होगी मुझे ऐसा लगता है कि जिसे पारले जे biscuit के साथ ये हुआ कि उसका rate कभी change नहीं हुआ उसके अंदर जो material इस्तमाल हो रहा है या जो total number of biscuits हैं वो कम जरूर हुए pain के साथ भी कुछ यही है कि pain ने जो ये basic pilot company है उसने ये वाला पैन पैले पैन नाम से जो चलता है उसे निकाला और उसके rate को इतना ज़ादा नहीं रखा साथी साथ उस pilot pain की जो rate है केवल 25 से समझ लेज़े 23 रुपए हुआ तो बाकी और pain भी आने लगे जैसा कि आपनी image पर देख पा रहे हैं इसको 50 रुपए 60 रुपए के आसपास इसके कीमत रहती है और साथ ही gift pack भी company करती है जिससे company का अच्छा खासा profit हो जाता है चलिए ये तो बात होगी जर्नल बात जो आप लोगों नो भी इसका अनुभव किया होगा अपने समय में लेकिन चलिए अब हम बात करते हैं कि ये company के बारे में पाइलेट company पाइलेट जो company है दोस्तों वो पेन की company है वो आपका इसका जो head officer ये Tokyo में है जो की Japan में आता है Tokyo जापान की राजधानी है पाइलेट पेन का जो सबसे पहले जो invent किया था उनका नाम था आपका Roy Suke Namiki हो सकता है कि नाम में मैं गलती कर रहा हूँ पर जैसा की image आप देख पा रहे है इन्हों ने ही पाइलेट पेन को invent किया था आज भी जब आप shop में या market में जाएंगे तो पाइलेट पेन आपको महच 35 रुपए के आसपास एक single मिलेगा अगर आप 3 का site लेंगे तो 33 रुपए के आसपास आएगा देखा जाए तो कि वाद 7 रुपए की बृद्धी हुई है इतने सालों में अगर हम 1995 में जाते हैं तो इसकी कीमत दोस्तों लगबख उस समय 25 रुपए बढ़ी थी पहले 20 रुपए से I think इसका starting हुआ था वो भी बहुत ज़्यादा था बहुत precious gift माना जाता था आज भी अगर pilot print में आप लिखते हैं तो बहुत अच्छी उसमें writing बनती है आसा करता हूं दोस्तों ये जो history और जो ये मेरा अनुभाव इस वीडियो में मैंने बनाया आपको अच्छा लगा होगा चैनल पर पहली बार पहुँच रहे हैं चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिए और साथ ही bell icon को भी दबा दीजिए तो मिलते हैं अगले interesting वीडियो में वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद